ॐ स्थापकाय च धर्मस्य सर्वधर्मस्वरूपिणे अवतारवरिष्ठाय रामकृष्णाय ते नमः। जननीं शारदां देवीं रामकृष्णं जगद्गुरुं पादपद्मे तयोः श्रित्वा प्रणमामि मुहुर्मुहुः। नमः श्रीयतिराजाय विवेकानन्दसूरये सच्चित्सुखस्वरूपाय स्वामिने तापहारिणे। स्वामी विवेकानंद जी एवं उनके गुरु भाइयों ने गुजरात का परिभ्रमण किया था। स्वामी विवेकानंद जी ने अपने परिव्राजक जीवन का एक बहुत बड़ा अंश यहाँ गुजरात में बिताया था। ये सब की हमने विस्तृत चर्चा की थी और उसके फलस्वरूप <clears throat> उन्होंने इस धरा को जो अपनी चरण धूलि से पवित्र किया, उसका परिणाम क्या हुआ, तो हमने देखा कि किस प्रकार से <clears throat> रामकृष्ण विवेकानंद भावधारा का बहुत ही जल्दी से गुजराती में प्रचार प्रसार प्रारंभ हो गया और कितने साहित्यकारों पर उसका प्रभाव पड़ा उसकी भी हमने चर्चा की और कितने लोगों ने रामकृष्ण विवेकानंद भावधारा में अपना प्रदान किया, यह भी हमने देखा। अब हम देखेंगे कि जो स्वामी विवेकानंद जी ने गुजरात में पदार्पण किया, जो विचारों के बीज बोए, तो उससे कैसा वृक्ष हुआ, कितनी उसकी शाखाएँ हुई, कैसे उसके फल मिले। रामकृष्ण विवेकानंद भावधारा तो पनपी, साथ साथ में रामकृष्ण मूवमेंट, रामकृष्ण भाव आंदोलन, उसके कारण कितने सारे सेंटर्स यहाँ पर आए, इन सब की चर्चा हम थोड़ी सी करेंगे। सबसे पहला जो फल मिला जो रामकृष्ण विवेकानंद भाव आंदोलन का, वह था रामकृष्ण मिशन का ऑफिशियल सेंटर, रामकृष्ण मठ का ऑफिशियल सेंटर शुरू हो गया Rajkot में 1927 में। 5 मार्च 1927 श्री रामकृष्ण देव की जन्मतिथि थी, कल ही 5 मार्च थी। तो छियानवे वर्षों पूर्व, ठीक छियानवे वर्षों पूर्व ये Ramakrishna Ashrama Rajkot का प्रारंभ हुआ मोरबी के उतारे में। एक बहुत बड़ी दिलचस्प कहानी है, मज़ेदार कहानी है, उसका बैकग्राउंड जो जानना बड़ा आनंद आएगा। कैसे हुआ, क्यों यहाँ Rajkot में क्यों पहला सेंटर शुरू किया गया?
तो इतना बड़ा गुजरात, उस समय तो गुजरात नहीं था, बॉम्बे प्रेसिडेंसी थी। तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी में तो अहमदाबाद भी थे, बड़ौदा भी थे, काठियावाड़ के 222 स्टेट थे 222 states, highest number of states were in Kathiawar. पूरे देश में ही लगभग साढ़े पाँच सौ स्टेट्स और केवल काठियावाड़ में तो सौराष्ट्र जिसको कहा जाता है, उसी में 222 स्टेट छोटे छोटे छोटे। तो बाहर गाँव हुआ, बापू बदले, ऐसा कहानी, ऐसा कहावत थी कि दो बारह गाँव जाओगे तो तुरंत बापू बदल जाएँगे, मतलब <laughs> राजा बदल जाएँगे, बापू माने राजा, राज्य बदल जाएगा। इतने सारे छोटे छोटे राज्य थे। और उस समय तो राज्यों में Rajkot राज्य तो बड़ा था, परंतु उससे भी कई ज़्यादा बड़े बड़े राज्य थे और ज़्यादा जो कि बहुत ज़्यादा प्रोग्रेसिव थे, डेवलपमेंट में बहुत आगे थे, बहुत ही ज़्यादा विकास किया था और रेवेन्यू में भी आगे थे। इस प्रकार के डेवलप्ड जो विकसित कई राज्य थे, भावनगर के भावनगर का राज्य, गोंडल के गोंडल का राज्य, पोरबंदर का राज्य, ये सब राज्य काफ़ी आगे बढ़े हुए थे। तो उसमें मान लो सौराष्ट्र में भी करना था तो फिर Rajkot में क्यों सेंटर खोला गया, इसकी मज़ेदार कहानी है। तो पहले तो प्रारंभ करते हैं कि 1924 में Swami Nikhilananda जी यहाँ से प्रारंभ हुआ। तो अठारह सौ संतानवे में, अठारह सौ इक्यानवे बयानवे में स्वामी विवेकानंद आए थे। उसके बाद में उनके गुरु भाई भी आए थे। <coughs> उसके बाद में हम देखते हैं कि कोई रिकॉर्ड नहीं मिलता है उनके गुरु भाइयों का या दूसरे संन्यासी शिष्यों का, केवल एक ही रिकॉर्ड मिलता है, स्वामी जपानंद जी जो कि माँ के शिष्य थे, ब्रह्मानंद जी महाराज से उनको संन्यास दीक्षा मिली थी, वे गुजरात में कुछ घूमे थे। उनकी बातें बड़ी, उनकी भी बड़ी मज़ेदार बातें हैं, वो बाद में बोलेंगे। पर अभी यह जो Ramakrishna Ashrama Rajkot का प्रारंभ कैसे हुआ, उसका, उसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि जब देख रहे हैं तो प्रारंभ होता है Swami Nikhilananda जी की कहानी से। Swami Nikhilananda जी महाराज जो कि बाद में तो फिर अमेरिका गए 1931 में, 1933 में उन्होंने रामकृष्ण विवेकानंद सेंटर न्यूयॉर्क का प्रारंभ किया और आखिर तक में 1973 तक लगभग वे उसी में रहे।
तो अठहत्तर वर्ष की उम्र तक में उन्होंने बहुत सारे अचीवमेंट किए, कितनी सारी किताबें लिखी, कितना ट्रांसलेशन किया। ऑफ कोर्स निखिलानंद जी का सबसे ज़्यादा वो इमॉर्टल हो गए, वो है gospel of Shri Ramakrishna. Shri Ramakrishna Kathamrita Bangla में से उन्होंने इतना सुंदर इंग्लिश ट्रांसलेशन किया है, ब्रिलियंट ट्रांसलेशन, क्योंकि वो जर्नलिस्ट थे अपने पूर्वाश्रम में, उन्होंने वो जर्नलिस्ट खुद ही जर्नलिस्ट थे, राइटर ही थे, ज्वाइन करने के पहले, संन्यासी बनने के पहले ही राइटर थे। तो इंग्लिश भी उनकी इतनी अच्छी थी, जानते भी थे किस प्रकार से लिखना ताकि लोग उनको अच्छी तरह समझ सकें। And it should be lucid language. ये बहुत ही सुंदर, और वो बंगला जानते थे इसलिए उसका not only faithful translation but a lucid translation which is more important, वो उन्होंने किया है। The gospel of Shri, actually Aldous Huxley ने उसका फॉरवर्ड दिया है। एल्डस हक्सले बहुत बड़े विचारक हो गए, इतिहासकार हो गए, उन्होंने उसका फॉरवर्ड दिया गॉस्पेल ऑफ श्री रामकृष्ण, और टाइम मैगजीन ने उसको one of the best books कहा, one of the most promising books, one of the best books करके उसका, उसका एप्रिसिएशन किया। तो ये गॉस्पेल ऑफ श्री रामकृष्ण के अलावा भी उन्हें रामकृष्ण देव, शारदा देवी, स्वामी विवेकानंद के जीवन चरित्र लिखे इंग्लिश में, उपनिषद्स, गीता, इतना लूसिड ट्रांसलेशन है उनका उपनिषद का और गीता का, बहुत ही सुंदर। तो ये सब किताबें निखिलानंद जी ने लिखी थी, तो बाद में लिखी थी। उस समय तो वे बहुत एक जूनियर स्वामी जी थे। अद्वैत आश्रम मायावती में थे। अद्वैत आश्रम मायावती जैसा आप लोग को मालूम है कि जब स्वामी विवेकानंद वहाँ पर विदेश में थे तो उस समय इतने सारे लेक्चर करने पड़ते थे कि उनका, उनका स्वास्थ्य बहुत ही गिर गया, बहुत ही खराब हो गया। और तब यह एक आवश्यकता पड़ी कि उनको कुछ दिनों के लिए विश्राम दिया जाए। तो कैप्टन सीवियर, मिसेस सीवियर ने उन, उनको कहा कि हम आपको ले जाएंगे। वो उनको ले गए स्विट्ज़रलैंड और दूसरी जगह पर भी ले गए। तो स्विट्ज़रलैंड में आल्प्स पर्वत है। आल्प्स पर्वत की हाइट हिमालय से बहुत छोटी है, फिर भी हमेशा वो बर्फ़ से ढका रहता है हिमालय के समान। तो वो बर्फ़ से ढके हुए उन शिखरों को देख करके, पर्वत को देख करके स्वामी विवेकानंद को हिमालय की याद आ गई। और तब उन्होंने अपना एक स्वप्न, अपनी एक कल्पना कैप्टन सीवियर से शेयर की कि मेरे मन में ऐसा स्वप्न है कि हिमालय की गोद में मैं एक आश्रम बनाऊंगा, पूरी की पूरी ज़मीन हमारी रहेगी और बहुत एकदम निर्जन वो जगह रहेगी, सुंदर सुंदर पहाड़, सुंदर दृश्य होंगे और वहाँ पर केवल अद्वैत की ही साधना होगी। प्रकृति के उस सौंदर्य के बीच में अद्वैत ज्ञान की साधना मेरे साधु ब्रह्मचारी करेंगे, वो रिट्रीट प्लेस होगा।
साधन भजन का एक स्थान होगा। ऐसी कल्पना उन्होंने शेयर की। कैप्टन सीवियर, ये तो कैप्टन ही थे, आर्मी में थे तो रिटायर्ड आर्मी, तो एक विचार पकड़ लिया तो पकड़ लिया बस। जे पर भारत आए स्वामी विवेकानंद के साथ, तुरंत जमीन की खोज में निकल लगे। नमे खोदते खोदते खोजते फिर उनको यहाँ पर मायावती में अद्वैत आश्रम का वो जमीन भूखंड मिला। वो एक टी बागान था, पहले चाय का बागान था, वो उन्होंने खरीद लिया पूरा चाय का बागान। और स्वामी विवेकानंद का तो whole hill should be ours, तो पूरी की पूरी हिल उन्होंने खरीद ली, पूरा वो पूरी की हिल। तो पूरी हिल में करीब करीब पैंसठ एकड़ ज़मीन, शायद जहाँ तक मुझे याद है, about sixty five acres of land. परंतु हिल के आसपास का जो मिलकर के जो पूरा हिस्सा होता है, उस गांव के जो सरपंच रहते हैं बाय डिफ़ॉल्ट अद्वैत आश्रम के अध्यक्ष रहते हैं। इसके कारण लोग पूछते इतना घना जंगल क्यों, बाकी सब जगह तो जंगलों का मुंडन ही हो गया है, पेड़ वेड़ दिखते ही नहीं हैं, सब काट करके ले गए, पर यहाँ पर इतना घना जंगल कि अभी भी बाघ आते हैं, लेपर्ड आते हैं। क्या कारण है? उसका कारण यह है कि वो जो 300 एकड़ ज़मीन लगभग है, अद्वैत आश्रम की तो केवल पैंसठ एकड़ ज़मीन, आसपास की ज़मीन मिलकर के जो भूखंड होता है उसका जो सरपंच है बाय डिफ़ॉल्ट अद्वैत आश्रम के अध्यक्ष रहते हैं। तो वहाँ किसी की हिम्मत नहीं होती पेड़ काट जाएं, बिना उनकी अनुमति के पेड़ काट नहीं सकते। और इतने बढ़िया बढ़िया ऊंचे ऊंचे पेड़ हैं, बहुत सुंदर, एकदम घना जंगल, इतना नीरव स्थान, अद्भुत शांति वहाँ मिलती है, पृथ्वी पर का स्वर्ग आप कह सकते हैं। ऐसी सुंदर जगह अद्वैत आश्रम में, अद्वैत आश्रम उसका नाम दिया गया। मायावती, मायावती उस पर्टिकुलर जगह का नाम है, पर मायापुत से मायावती हो गया। तो वहाँ के गांव के लोग मायापुत की पूजा करते हैं, वो छोटा सा जगह, छोटी जगह भी है। तो एक्चुअली आपको यदि लोहा घाट तक जाना पड़ेगा, पहले मान लो आप ज़मीन भूखंड पर की बात करें तो नेपाल की बॉर्डर में है टनकपुर, नदी के उस पार नेपाल, नदी के उस इस पार है टनकपुर। तो टनकपुर तो दिल्ली से तो लखनऊ से टनकपुर की ट्रेन भी आती, ट्रेन भी मिलती है। टनकपुर से शुरू होता है पहाड़ों का, पहाड़ों की जगह। तीर ऊपर में पहले आएगा सुखीडांग, सुखीडांग से थोड़े दूर पर ही श्यामला ताल का हमारा आश्रम है। और फिर उससे और तीन घंटा साढ़े तीन घंटा का जर्नी करेंगे पहाड़ों पर तो मेन रोड पर ही आएगा लोहा घाट। अब लोहा घाट में से फिर ये लोहा घाट है उसका नियरेस्ट नियरेस्ट मार्केट या नियरेस्ट विलेज, नियरेस्ट प्लेस। तो लोहाघाट अभी तो अच्छा डेवलप हुआ है। लोहाघाट से पहले पैदल जाना पड़ता था, क्लाइंब करना पड़ता था पहाड़, और वो क्लाइंब करके लगभग 10-11 किलोमीटर पैदल चल करके, तेरह किलोमीटर तेरह किलोमीटर पैदल चल करके पहुंचना पड़ता था अद्वैत आश्रम मायावती। ये लगभग सौ वर्ष तक ऐसे ही रहा। अभी कभी तीस चालीस सालों से फिर रोड बन गया है, मोटरेबल रोड, जो कि गाड़ी भी जाती है करीब तीस चालीस साल से। अब तो बहुत इजी हो गया है, रिलेटिवली काफ़ी कुछ सुविधाएं आ गई हैं। उस समय के ज़माने में तो बहुत ही कठिनाई थी, फिर भी वो स्वामी जी की इच्छा के अनुसार वो निर्जन में स्थान किया गया। अब उन्नीस अठारह सौ निन्यानवे तो शुरू तो हो गया, और उन्नीस सौ एक में स्वामी विवेकानंद ने खुद ने भी वहाँ पर पदार्पण किया, पंद्रह दिन तक रहे। अब इसके बाद क्या हुआ, वहाँ पर देखा कि सभी लोग तीन या चार ही साधु थे और captain Sevier, Mrs Sevier, captain Sevier का तो बहुत ही जल्दी देहांत हो गया। उसी लिए स्वामी जी को अपनी जर्नी कट शॉर्ट करके तुरंत उनको एक प्रीमोनिशन हुआ, फिर भी वो कैप्टन सीवियर से उनकी मुलाकात नहीं हुई, ऑलरेडी वो उनका देहांत हो चुका था। तो ये एक मिसेस सीवियर थी और दो तीन स्वामी जी थे, बिरजानंद जी वगैरह, तो ये लोग रहते थे। अब उस समय देखा कि आसपास में कोई मेडिकल सेंटर नहीं है, करीब सौ किलोमीटर के रेडियस में कोई भी मेडिकल सेंटर नहीं है, कोई भी मेडिकल कोई फैसिलिटी नहीं है। तो गांव वाले अब स्वामी जी लोग के पास आते थे, तो स्वामी जी लोग अपना जितना अधिक हो जितना हो सके उनको प्रयत्न करते थे। फिर ऐसा ऐसी एक कल्पना की गई कि छोटा डिस्पेंसरी रखें, एक कंपाउंडर को रखें। तो कंपाउंडर के बाद में धीरे धीरे फिर एक डॉक्टर को रखना शुरू हुआ। ऐसा करते करते डिस्पेंसरी से फिर वो हॉस्पिटल, मायावती हॉस्पिटल शुरू हो गई। अभी तो ये एक एक मॉडर्न हॉस्पिटल में कन्वर्ट हो गई है, फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल, फिर लेटेस्ट सब इक्विपमेंट है, एक्सरे है, सब मशीन है, और <clears throat> छोटा सा ऑपरेशन थिएटर भी है। क्योंकि कई लोग कितने कितने प्रकार के, किसी को सांप का दंश लगा है, किसी को कुछ हुआ है, किसी को पैर कट के एक्सीडेंट हुआ है, तो तुरंत सर्जरी करनी पड़ती है। आसपास में कोई हॉस्पिटल नहीं है। तो इसलिए ये एक बहुत बड़ा वरदान सिद्ध हो गया ये मायावती हॉस्पिटल। तो उस समय के ज़माने में <clears throat> जब शुरू की गई हॉस्पिटल, तो 1901 में से धीरे धीरे करके आगे बढ़ती गई। अब समस्या ये थी कि ये तो एक तो बाहर से दूर, वहाँ कौन डोनेशन देने जाएगा, और उस समय के ज़माने में डोनेशन मिलता भी नहीं था। तो अभी रामकृष्ण मिशन की प्रतिष्ठा हो गई है, तो अभी डोनेशन आते हैं, लोग भेजते हैं। उस समय तो बहुत ही आर्थिक स्थिति की खराब थी।
तो क्या किया जाए? तो Swami Nikhilananda जी को भेजा गया। स्वामी माधवानंद जी उस समय राम के, उस समय अद्वैत आश्रम के अध्यक्ष थे। स्वामी माधवानंद जी बहुत ही हमारे रामकृष्ण मठ विषय, जैसे निखिलानंद जी तो बहुत ही टैलेंटेड, पर स्वामी माधवानंद जी तो हम यही कहेंगे दिग्गज, स्पिरिचुअल जायंट, नाइन्थ प्रेसिडेंट हुए, समस्त रामकृष्ण मठ मिशन के नवे परमाध्यक्ष हुए। अद्भुत उनका जीवन, निर्मल जीवन, उनका नाम ही निर्मल महाराज था, उनके भाई का नाम विमल महाराज, स्वामी दयानंद जी, दोनों भाई बहुत ही, पर निर्मल महाराज को तो, स्वामी माधवानंद जी महाराज को तो माँ ने कहा था देख करके कि ये तो मानो हाथी के दांत को सोने से मढ़ा हुआ है, वैसे भी हाथी का दांत बहुत मूल्यवान रहता है, फिर सोने से उसको मढ़ा जाए तो कितना मूल्यवान, ऐसे मूल्यवान ये संन्यासी है, इतना विद्वान, और सचमुच में विद्वता, इतने अधिक उन्होंने शास्त्रों पर प्रवच ये लिखे हैं, ट्रांसलेशन किया है, इतनी व्यस्तता के बीच भी करीब 24 वर्षों तक, दीर्घ वर्षों तक वे जनरल सेक्रेटरी रहे। तो इतना एडमिनिस्ट्रेटिव अफेयर्स में मग्न रहने के बावजूद भी उन्होंने लिटरेरी वर्क इतना किया है, बहुत बड़े विद्वान थे। तो ये स्वामी माधवानंद जी महाराज का नाम हम लोग इसलिए बोल रहे हैं कि Ramakrishna Ashrama Rajkot के संस्थापक यदि कहा जाए तो माधवानंद जी महाराज जी एक प्रकार से। तो माधवानंद जी महाराज ने अद्वैत आश्रम से उनको भेजा निखिलानंद जी महाराज को कि थोड़ा दान इकट्ठा करने के लिए। तो सबको पता था कि स्वामी विवेकानंद जी ने भी दान इकट्ठा करने की जब योजना बनाई तो सबसे पहले उन्होंने गुजरात में ही भेजा कि वैसे भी गुजरात समृद्ध प्रदेश माना जाता है, और फिर स्वामी जी खुद यहाँ पर अपने खुद ने उनको अनुभव हुआ था किस प्रकार के यहाँ के लोग उदार हैं और किस प्रकार के भक्त हैं, भावनाशील हैं, ये तो उन्होंने खुद ने देखा था, कितने राजा महाराजाओं से उनकी मुलाकात हुई थी। तो इसीलिए उन्होंने स्वामी तुरीयानंद, स्वामी शारदानंद जी को अठारह सौ निन्यानवे में उन्होंने भावनगर में भेजा था और दूसरी जगह पे भेजा था, लीमड़ी भावनगर, वहाँ से कलेक्शन के लिए। तो हम लोग जानते हैं, इसकी बात हमने कही है, तो ये भी सब जानते थे। तो फिर इसीलिए कहा गया चलो गुजरात में जाओ, गुजरात में महाराजा महाराजा लोग स्वामी विवेकानंद को जानते भी हैं और वहाँ के लोग भी सहृदयी हैं और वहाँ डोनेशन मिलने की संभावना ज़्यादा है। तो Swami Nikhilananda जी प्रचार प्रसार भी होगा, साथ साथ में एक पंथ दो काज, साथ साथ में यह हमारा दान भी मिलेगा। ये करके उन्होंने लिमड़ी के महाराजा, सभी महाराजाओं से मिले, मोरबी महाराजा से, पोरबंदर के महाराजा से मिले। फिर पोरबंदर के महाराजा से जब मिले तो पोरबंदर के महाराजा इनकी विद्वता से इतने प्रभावित हो गए कि बोले आप मेरे साथ रहिए। तो एक सप्ताह Swami Nikhilananda जी पोरबंदर के महाराजा नटवर सिंह जी। ये महाराज नटवर सिंह जी ये भी सोच, हम सोच सकते, हम समझ सकते हैं कि what a visionary he was. इतना अधिक उन्होंने डेवलपमेंट किया है पोरबंदर का, इतने प्रोग्रेसिव माइंडेड थे, highly educated. Rajkumar college Rajkot में उस समय शुरू हो गई थी 1870 में, उसमें वो पढ़े हुए थे और इंग्लैंड का दौरा किया था। 1932 में भारतीय क्रिकेट टीम फर्स्ट पहली बार विदेश गई, वो गई इंग्लैंड 1932 में। उसके कैप्टन थे महाराजा महाराणा नटवर सिंह जी पोरबंदर के। तो आप समझ सकते हैं, ये बात अलग है कि उनको इतने सारे एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क के बीच में वो क्रिकेट खेलते थे, तो भले क्रिकेट में उन्होंने ज़्यादा नहीं रन नहीं बनाए, पर उनकी उदारता देखिए कि उन्होंने देखा कि उस प्रकार से उनकी बैटिंग जम नहीं रही है, बहुत अच्छे बैट्समैन थे, फिर भी उन्होंने देखा तो उन्होंने सी के नायडू को कैप्टन बना दिया खुद ने, तो अपने आप को खींच लिया वापस। What is sacrifice. तो ये उनका उनका एक अलग ही टपा प्रकार का विजन था उनका, ग्रेट विजनरी। और जो डेवलपमेंट उन्होंने विकास किया है, अभी भी आप पोरबंदर में जाइए तो जो बड़े बड़े फुटपाथ, बड़े बड़े रास्ते आप देखेंगे तो पता लगेगा आप भारत में हैं ना कहाँ पर हैं। यद्यपि हम लोगों ने बाद में उसको बिगाड़ने में कुछ बाकी नहीं रखा है, उस सुंदर ये नगर को जितना अधिक से अधिक गंदा बनाया जा सकता है, जितना अधिक से अधिक उसको खराब बनाया जा सकता है, उसके प्रयत्न हमने बहुत किए। फिर भी अभी भी आप जाएंगे तो कुछ रास्ते देख करके आप समझ सकेंगे कितना अच्छा उनका प्लानिंग था। प्रत्येक रास्ते के साथ फुटपाथ। इंग्लैंड में मानो हम आ गए, यूरोप के किसी सेंटर में, किसी शहर में आ गए, ऐसी भावना होती है। तो ये Natwar Singh ji very progressive minded, बहुत उनके कारण ही ये जो पोरबंदर में बाद में सेंटर जो बना, इनडायरेक्टली उन्होंने बाद में उसमें मदद की है। अभी डायरेक्टली की हम बात करते हैं कि आश्रम में किस प्रकार से हो गया। तो इन्होंने ये जब इनके साथ निखिलानंद जी के साथ उन्होंने बातचीत की, Swami Nikhilananda जी की विद्वता से इतने प्रभावित हो गए, बहुत प्रभावित हो गए। एक सप्ताह तक निखिलानंद जी रहे और बाद में उन्होंने एक बहुत सुंदर लेटर लिखा। ये लेटर ये लेटर का भी एक इतिहास है। बात ऐसी कि यहाँ पर स्वामी मोक्षानंद जी अध्यक्ष जब थे Rajkot में, तब मेरा ट्रांसफ़र इधर हुआ रामकृष्ण ज्योत के संपादक के रूप में। अब वो एक साल में तो फिर उनका ट्रांसफ़र हो गया, वह अद्वैत आश्रम में मायावती के अध्यक्ष हो गए। तो प्राय हर वर्ष मुझे बुलाते थे वहाँ पर उनकी एजुकेशन में उनका बहुत इंटरेस्ट था। तो उस उतने इंटीरियर में स्कूल कॉलेजों में Hindi में लेक्चर देने के लिए मुझे बुलाते थे प्राय प्रति वर्ष। तो मैं जाता था तो मेरे पर उनका कॉन्फिडेंस था, तो उनको मैंने उन्होंने मेरे को कहा ये आर्काइव्स में जितनी फाइल्स है उसको थोड़ा अच्छी तरह करो, उसको सजा दो। तो ये मेरे मेरे तो मान लो मेरे को तो सोना मिल गया, ये मेरे मन की बात थी। तो मैंने फिर वो आर्काइव्स देखना शुरू किया, आर्काइव्स को जितनी फाइल्स थी उसमें से उनको इम्पोर्टेंट पेपर्स उनको मैंने दिए, सब कुछ मिक्सड अप था। मठ की डायरी, अद्वैत आश्रम में यह यह अद्वैत आश्रम की यह एक परंपरा है शुरू से ही, ये मठ की डायरी रखी जाती है, प्रत्येक दिन कुछ न कुछ नोटिंग होता है, कम से कम आज का टेम्परेचर कितना तो लिखती हैं। <laughs> और बाकी कोई घटना हो गया, आज ये फलाने स्वामी जी खो गए, मेरा भी नाम है, मैं ज़रा वापस आने में देर हो गई थी, रास्ता भूल गया था, तो वो भी उसमें नोट है कि ये स्वामी जी खो गए थे। तो इस प्रकार से उसमें वो मठ डायरी में बहुत सारी अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग नोटिंग मिलती है, तो वो भी देखने का मज़ा आया। फिर और भी कई सारे पेपर्स थे, उसमें से मुझे एक पेपर मिला जो गुजरात से कनेक्टेड था। वो जो लेटर मिला वो था नटवर सिंह जी का, वही लेटर है, आप दिखाओ लेटर। तो वो लेटर में है, ऊपर में सील है, महाराजा पोरबंदर के, पोरबंदर स्टेट की सील भी है उसमें। और उसमें उन्होंने लिखा, स्वामी महाराणा नटवर सिंह जी पोरबंदर के महाराजा ने 20 अगस्त नाइन उन्नीस सौ चौबीस, ट्वेंटी अगस्त 1924 का लेटर है, जिसमें लिखते हैं, to whom this may concern, to whom this may concern, during about a week that Swami Nikhilananda stayed here, I was deeply impressed by his acumen and greatly interested in his mission, which is known as the Ramakrishna Mission. I thoroughly enjoyed his company and am very pleased indeed to have made acquaintance with him. From what I have heard about his mission, I can say, I can say that it is really laudable, and I do hope that his efforts for its advancement will be crowned with success. I write this letter as a token of my appreciation for excellent work he is doing for the genuine benefit of humanity. Natwar Singh Ji, Maharaja Rana Saheb, Porbandar. Postscript, a sum of rupees 20,000 has been promised by the state towards Mayavati Ashrama. उस समय के ज़माने में बीस हजार रुपये बहुत होते थे। आप समझिए, रामकृष्ण देव पुजारी, उस समय के पुजारी जो थे मंदिर के, उसकी सैलरी पाँच रुपया हुआ करती थी।
बीस हजार रुपया वहाँ मायावती हॉस्पिटल, उसके कारण ये मायावती हॉस्पिटल आप देखिए, ये आज जो हालत है हॉस्पिटल की, इस प्रकार के डोनेशन, सबसे बड़ा पहला डोनेशन ये पोरबंदर महाराजा का आया, ये बीस हज़ार रुपया, उसके कारण ये हॉस्पिटल की बिल्डिंग बनी और बाद में फिर वो धीरे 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 वो इसने हॉस्पिटल का रूप ले लिया। पर Swami Nikhilananda ji, the credit goes to Swami Nikhilananda ji कि उन्होंने नटवर सिंह जी को इतने इम्प्रेस किया। और नटवर सिंह जी बोलते हैं कि एक सप्ताह तक Swami Nikhilananda जी मेरे साथ थे, मैं उनके साथ बहुत उनसे मैं प्रभावित हुआ हूँ और उनके मिशन से, जो कि रामकृष्ण मिशन के नाम से जाना जाता है, उसकी प्रवृत्तियों से भी बहुत मैं प्रभावित हुआ हूँ। और बोलते हैं I thoroughly enjoyed his company, और मुझे उनके साथ बहुत आनंद आया। And I am very pleased indeed to have made acquaintance with him. और मैं सौभाग्य अपना मानता हूँ कि मेरा उनके साथ, उन्हीं मेरी उनके साथ मुलाकात हुई। महाराणा बोलते हैं कि मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूँ कि उनके साथ मेरी मुलाकात हुई। आप समझ सकते हैं, महाराणा खुद बोलते हैं। महाराणा माने कौन महाराणा? जो कि one of the greatest Maharanas of that time in India. और फिर बोलते हैं from, from what I have heard about his mission I can say that it is really laudable, कि बहुत ही वह महान एक मिशन है और I do hope that his efforts for its advancement will be crowned with success. और मुझे पूरी आशा है कि उनको इस कार्य में सफलता अवश्य मिलेगी, इस महान कार्य के लिए, इस नोबल कार्य के लिए। और फिर कहते हैं I write this letter as a token of my appreciation for excellent work is doing for the genuine benefit of humanity. और मानवता के कल्याण के लिए जो इतना सुंदर कार्य कर रहे हैं उसको अप्रिशिएट करने के लिए, उसका, उसको प्रोत्साहन देने के लिए मैं यह अपना यह कार्य लख, पत्र लिख रहा हूँ। और फिर कहते हैं बीस हज़ार रुपये स्टेट ने यह वचन दिया है कि स्टेट यह इस प्रकार से मायावती आश्रम के लिए देगा। वो एक्चुअली था चैरिटेबल डिस्पेंसरी ऑफ अद्वैत आश्रम के लिए था। इस प्रकार से उन्होंने वहाँ पर इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि बाद में उन्होंने ये भी कहा था कि यदि यहाँ पर रामकृष्ण मिशन की ब्रांच यदि खुलेगी तो मैं उसके लिए सब कुछ देने को तैयार हूँ, ये भी उन्होंने कहा था। He expressed his desire that a branch center of Ramakrishna Mission should be started in Porbandar and he assured all possible help in this regard.
तो उन्होंने स्वामी निखिलानंद जी को कहा कि आपका इतना सुंदर कार्य कर रहे हैं रामकृष्ण मिशन का, तो why don't you open a branch here in Porbandar, और मैं पूरा पूरी सब फैसिलिटी दूंगा, पूरा सहकार दूंगा, आपको कोई चिंता की बात नहीं है, आर्थिक भी कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। I will give all possible help to you, जमीन से लेकर के, मकान से लेकर के, पैसे से लेकर के, फंड से लेकर के, सब कुछ मैं दूंगा। पोरबंदर में आप आश्रम शुरू कीजिए, रामकृष्ण मिशन का ब्रांच शुरू कीजिए। इतने अधिक वे प्रभावित हो गए। तब जा कर के ये निखिलानंद जी वापस जब गए तो उन्होंने सब बताया। तो हमारा ऐसा अनुमान है कि स्वामी माधवानंद जी महाराज बड़े प्रसन्न हुए होंगे, इतना बड़ा डोनेशन लाए, ऊपर से ये लेटर ऑफ एप्रिसिएशन लाए, ऊपर से यह पता पड़ा कि वहाँ के महाराजा लोग इतने उदार दिल हैं, एक सप्ताह में एक बातचीत में तुरंत बीस हज़ार रुपये दे दिए। बीस रुपया नहीं निकालता कोई उस समय के ज़माने में। और एक एक आने के लिए तो भूतेशानंद जी महाराज को साइकिल में दस बार ये, ये करना पड़ता था, जाना पड़ता था एक आना वसूल करने के लिए। तो आप समझ सकते, एक आना माने एक रुपये के सोलह, सोलह आने होते थे, उसमें एक आने का डोनेशन भी बहुत माना जाता था कि जिसके लिए साइकिल में भूतेशानंद जी महाराज को मांगने के लिए दस बार जाना पड़ता था। तो अब समझिए उसके अगेंस्ट में बीस हज़ार रुपये एट ए वन स्ट्रोक इन्होंने दे दिए। तो माधवानंद जी बड़े प्रसन्न हुए और उनको ये लगा कि यहाँ पर पोटेंशियल है, और जब उन्होंने कहा है कि मैं सब कुछ देने को तैयार हूँ तो रामकृष्ण मिशन का एक सेंटर वहाँ होना चाहिए। और ये अनुमान है हमारा कि तब तक में माधवानंद जी महाराज अद्वैत आश्रम के अध्यक्ष तो थे ही, पर वे समस्त रामकृष्ण मठ के ट्रस्टी हो गए थे, समस्त रामकृष्ण मिशन के गवर्निंग बॉडी के मेंबर हो गए थे तब तक में। तो उन्होंने हेडक्वार्टर्स को कहा होगा, और हेडक्वार्टर्स उनको कहा होगा कि भाई तुम ये देखो कि जाकर के कि वहाँ सचमुच में ऐसा हो सकता है, you try to explore the possibility of opening a centre. तो इस प्रकार से माधवानंद जी महाराज बाद में आते हैं वहाँ पर, अ, गुजरात में आए, और गुजरात में आकर के पोरबंदर के महाराजा से मिले ही होंगे सबसे पहले, फिर बाद में और भी महाराजा लोग से मिले, मोरबी के महाराजा, Rajkot के महाराजा और लिमड़ी के महाराजा, इन सबसे भी मिले होंगे, ऐसा हम अनुमान कर सकते हैं। और बाद में उन लोग इन लोगों से बातचीत भी की, सब लोगों से। अब उसके बाद में इतना सब होने के बावजूद, जबकि पोरबंदर महाराजा ने पूरा सपोर्ट, सब कुछ सपोर्ट देने का उनको यह किया था, पूरा वादा किया था, उसके बावजूद भी न पोरबंदर में, न लिमड़ी में, न मोरबी में और न और गोंडल में, उस समय के ये सब developed state, very much developed state. Bhavnagar में ये सब छोड़ करके Rajkot में क्यों सेंटर स्टार्ट हुआ, ये हमको बड़ा आश्चर्य लगता है। पाँच मार्च को 1927 को, आज से ठीक छियानवे साल पहले क्यों Rajkot में सेंटर स्टार्ट किया गया, इसकी विस्तृत बातें हम कल करेंगे, आज यहाँ समाप्त करें। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।